नमस्कार साथियों मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह दिखाने की कोशिज कर रहा हूं कि जो सीसा होता है जो एंटिक अपने जो आइटम होते हैं किस तरीकी की पैकिंग होती है और इसमें आप देख सकते हो जो हमारे करीकर हैं इसमें लगे हुए हैं इसके पहले तो क कांच के आइटम को जो तूटने से बचाता है इसलिए कांच का जो भी आइटम होता है उस पर एक बार बबल जरूर लगनी चाहिए क्योंकि उसको सभी से वह प्रोटक्ट कर लेता है अब आप यह देख सकते हो कि यह लोग कार्डबोर्ड को लगाया रहे हैं और कार्डब प्रोटेक्शन हो सके इसे सईसे टेपिंग वगेरा कर दिये गया है अब इन्होंने मिरर पलटके अब इस पर दुबार ऐसे जो बचा हुआ हिस्सा है उस पर फिर यह कार्डबोर्ड लगा रहे हैं जिससे के ट्रक में लोड करते टाइम ब्रेकर पर अगर गाड़ी उचलत है तो कोई भी हानी ना हो सुरक्षित समान पहुंच सके इस बात का खास तोर से ध्यान रखना पड़ता है कि हम किस तरीके से पैकिंग कर रहे हैं और हमें ट्रक में कैसे लोड करना है यह नो सिकिए अगर लड़के होते हैं तो महां नुकसान होने का ज्यादा आशिंका होत समस्या है नहीं आती है कि वह सुरक्षित समान पहुंच जाता है वो तो पैकिंग करते समय पता चल जाता है कोन कितना落़त है चैसे आफिक के लेमीलेशन कवर करने है और इसे लेमीलेशन भी बोलते हैंए इसके फिलम भी बोलते हैं मैं आपनोती मैं आपको पता दूंल hetand जो लगाया है न इसकी प्रोटेक्शन और होती है और पैकिंग टाइट हजा समान जो बचाव होता है कर वो कठेश से होता है कि स्केश फिलम को इसलिए लगाया जाता इस गत्य को बचाया सेके अगर खाली के फिलम केा कम कररें तो समान नहीं बच सकता है उसके साथ साथ इस पर गता लगना जरूरी है कि